Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं एक बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट वीडियो लाई हूँ कि एक नई टेक्निक है जिससे आप अपनी डिज़ायर्स बहुत जल्दी मैनिफेस्ट कर सकते हैं और मल्टीपल डिज़ायर्स मैनिफेस्ट कर सकते हैं। तो टेक्निक क्या है? 10 10 10। मुझे लगता है आपने सुनी हुई होगी, लेकिन मैं इसको अपने वर्जन में बताती हूँ कि मैंने इसको कैसे यूज़ की और इससे मुझे क्या रिजल्ट्स मिले। करना क्या है इसमें, पहले आपने इसमें अपनी when, when it says 10 10 10, तीन चीजें हैं जो, अ, 10 10 10 लिखनी है। वो क्या चीजें हैं? सबसे पहले तो आप ये इसे करें किस समय? आप सुबह कर सकते हैं, मॉर्निंग में सो, सो के जब उठते हैं या रात को सोने से पहले। सबसे पहले आपने अराउंड 10 टाइम्स डीप ब्रीथ करना है। 7 टाइम्स कर लें, डीप, अ, 10 टाइम्स कर लें। वो एक बार होता है कि अपने मन को, अपने, अ, माइंड को, आप अपने हार्ट को काम कर रहे हैं, शांत कर रहे हैं। शांत करके जब आप लिखते हैं तो एक क्वाइटनेस आ जाती है माइंड में, क्लैरिटी होती है आपको क्या चाहिए, और सीधा सबकॉन्शियस माइंड वहीं जाता है जो चीजें आप डिजायर करते हैं। सो, जब आपने 10 टाइम्स डीप ब्रीथ ले ली, तब आप बैठेंगे तो आपको बहुत क्लैरिटी आएगी। सो, पहले 10 चीजें वो लिखनी है जो आपकी डिजायर्स हैं। वो आपकी मनी हो सकती है, जॉब हो सकती है, रिलेशनशिप हो सकता है, हेल्थ हो सकता है, ट्रैवल हो सकता है, अपने लिए हो सकता है, अपनी क्लोज फैमिली मेंबर्स के लिए हो सकता है, आपके पेरेंट्स के लिए हो सकता है, बच्चों के लिए हो सकता है, किसी और के लिए भी हो सकता है। क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ें सिर्फ अपने लिए नहीं लिखती, वो किसी लोगों के लिए भी लिखती हूँ, अपनी फैमिली के लिए। शायद उसमें ये होता है कि मैं, और ज़रूर लिखें, मैं उसमें ज़रूर बताऊंगी कि आपको, आप सिर्फ अपने लिए मत लिखें। एक, अ, कनेक्शन ऐसा आता है कि आप बहुत सेल्फिश नहीं हैं, आप लोगों के लिए भी लिख रहे हैं, दुनिया के लिए भी अच्छी चीजें लिख रहे हैं। तो 10 डिजायर्स लिखें। उसके बाद आपने क्या लिखना है? 10 वो चीजें जिसके लिए आप ग्रेटफुल हैं। बहुत सारी चीजें हैं, आप अपनी लाइफ के लिए, अपने बालों के लिए, अपनी फेस के लिए, अपनी आवाज के लिए ग्रेटफुल हैं, अपने पेरेंट्स के लिए, अपनी जॉब के लिए, अपनी मनी जो आपके पास है, हेल्थ के लिए ग्रेटफुल हैं। सो 10 चीजें जो आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, आपकी डिजायर्स हैं, विशेस हैं, और 10 चीजें जो आप जिसके लिए ग्रेटफुल हैं। थर्ड चीज क्या करनी है कि आपने वो 10 चीजें लिखनी हैं जो आप यू लव टू डू. क्या आप पसंद करती हैं? आप गाने सुनना पसंद करती हैं, आप ड्राइंग करना पसंद करती हैं, आप शॉपिंग करना पसंद करती हैं, तो लिखें I love to do this, I love to do this. जब आप कहती हैं ना कि मुझे ये चीजें अच्छी लगती हैं, तो आपको और आती हैं। यही लॉजिक है इसका। 10 तो आपने लिख दी डिजायर्स कि मुझे आ, से आपको कुछ चाहिए, आ, बहुत बी एम डब्ल्यू आपने बाय करनी है, आई मेरी डिजायर है B M W series 2 buy करनी, सीरीज 3 बाय करनी, जो भी आप बाय करना चाहते हैं, आप टेस्ला बाय करना चाहते हैं, आप वो लिखें।
वो आपकी डिजायर हो गई। जब आप लव में लिखेंगे I love luxuries, I love driving cars, God कहता है तथास्तु। तो ये कनेक्शन है इन चीजों का। आपने डिजायर भी लिख दी, आप ग्रेटफुल भी हो गए। सपोज आपने, आपको चाहिए टेस्ला, आपके पास इस समय है आ, मारुति और आप ड्राइविंग लव करते हैं, तो आप लिखेंगे मुझे आ, मेरी डिजायर है Tesla, I am grateful for the car I am driving and I love driving. So ये जो कनेक्शन बनता है तीनों का, ये बहुत पावरफुल बनता है। सो, थोड़ा सा प्रोसेस मैं दोबारा से बता देती हूँ। टेन टाइम्स डीप ब्रीथ करके आपने बैठना है, पेपर पेन लेना है, अपनी दस डिजायर्स लिखनी है, दस चीजें लिखनी है जिसके लिए ग्रेटफुल हैं, और दस चीजें ऐसी लिखनी है जो आप love, you enjoy doing, you are passionate about. ये तीनों का एसोसिएशन होगा कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं इसका कॉम्बिनेशन होगा। अगर आप लिखें कि आप यूके जाना चाहती हैं, आप दुबई जाना चाहती हैं, आप यूएसए ट्रैवल करना चाहती हैं, तो ग्रेटफुल होंगे कि मैं जहां रह रही हूँ मेरे बहुत अच्छा मेरा मेरी मेरी सिटी है, मेरी कंट्री है जहां मैं रह रही हूँ। और जहां आप लव में लिखेंगी तो आप लिखें आई लव ट्रैवलिंग। सो अपने आप वो कनेक्शन बन जाता है आपके सबकॉन्शियस माइंड में। और इसको लिखना कितने दिन है, इसको दस दिन लिखें। दस दिन लिख के इसको लेट गो कर दें, उसके बाद नहीं इसको सोचना। लेकिन इसमें मैं एक और चीज आपको बताऊंगी कि आपको ध्यान किन चीजों का रखना है, क्योंकि इसमें हम मिस्टेक्स क्या चीजों की करते हैं। मिस्टेक्स ये करना है कि ऐसा मत एक्सपेक्ट करें कि मैंने आज लिखा है या मैंने दस दिन लिखा है तो इलेवेंथ डे ये हो जाए। इंस्टेंट रिजल्ट्स एक्सपेक्ट मत करें। दूसरा, नेगेटिव ना हो, पॉजिटिव रहें कि ये चीजें मैंने लिख दी हैं तो ये होनी ही होनी है। ऑर्डर दे दिया है आपने पिज्जा हट में या डोमिनोज में तो ऑर्डर आएगा ही आएगा। दस मिनट में आ जाए, बीस मिनट में आ जाए, तीस मिनट में आ जाए, हो सकता है एक घंटा भी लग जाए। तो नेगेटिव नहीं होना, इंस्टेंट रिजल्ट्स नहीं करने और लैक की फीलिंग से नहीं करना। तभी हम ग्रेटिट्यूड लिखते हैं जब हमारी लैक की फीलिंग नहीं है, अबंडेंस की फीलिंग है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, लेट गो कर देना। टेन डेज लिख के आपने लेट गो कर देना है और रियलिस्टिक चीजें लिखें जो आपको हो जाएंगी, क्योंकि उसी से विश्वास बनता है। और इसको दस दिन कंटिन्यूअसली लिखें। दस दिन लिख के इसको आप लेट गो कर दें, फिर देखें इसमें मिरेकल होगा। सो मिरेकल होगा, इलेवेंथ डे मिरेकल हो जाएगा। हो सकता है एक मंथ में हो, हो सकता है ज्यादा देर लग जाए, लेकिन पैनिक नहीं होना, वरी नहीं करना, अनरियलिस्टिक नहीं होना, ये नहीं सोचना कि ये नहीं हुआ, ये जरूर होगा। आप एक विश्वास रखें और विश्वास ही बहुत ज़रूरी है। और विश्वास रखने के लिए वो जो एक फेथ रखने के लिए किसी कोई मंत्रा करें, कोई पूजा करें, कोई भगवान से जुड़ें, कोई भगवान को याद करें, तो ये एक चीज़ हंड्रेड परसेंट गारंटीड है। Thank you so much for watching my video और मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.